नमस्कार दोस्तों, देखिए 23 जुलाई को आपका रीट लेवल फर्स्ट का जो पेपर हुआ है उसमें मनोविज्ञान के जो क्वेश्चन पूछे गए थे 30 क्वेश्चन, वो कौन-कौन से क्वेश्चन आपको पूछे गए थे उसका कुछ कलेक्शन किया है। तो आगे आपका जो 24 तारीख को पेपर होगा, हो सकता है कि यहाँ से क्वेश्चन है वो फिर से पुटअप किया जा सकता है। तो देखिए कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे उसके बारे में बात करें अपन। तो देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया था कि विकास होता है, तो विकास के जो सिद्धांत हैं उसके बारे में पूछा गया था। देखिए विकास जो है वो सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है। इसके अलावा विकास जो है वो व्यक्तिगतता से सामाजिकता की ओर अग्रसर होता है। विकास के विभिन्न जो पक्ष होते हैं वो अंतर संबंधित होते हैं। विकास की प्रक्रिया में व्यक्तिक विभिन्नताएं महत्वपूर्ण होती हैं। इसके अलावा विकास के बारे में भविष्यवाणी भी संभव है। विकास पूर्वानुमेय है। विकास की विभिन्न अवस्थाओं के अपने खतरे हैं। तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि विकास जो है वो सामान्य से विशिष्ट की ओर है। आगे भी आपको यही विशेषता दी हुई हो, जो मैंने अभी आपको विशेषताएं बताई हैं उनमें से भी कोई विशेषता आगे आपको देकर विकास से नया क्वेश्चन पुटअप किया जा सकता है। तो ये सारी आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद में एक आपको सुमेलित करने वाला क्वेश्चन पूछा गया था, जिसमें देखिए सिफेलोकोडल, तो सिफेलोकोडल जो है वो सिर से पैर की ओर होता है। प्रोक्सिमोडिस्टल जो है वो देखिए केंद्र से परिधि की ओर होता है। इसके अलावा अंतरावैयक्तिक और अंतर्वैयक्तिक, देखिए अंतर जो व्यक्तिक होता है वो दूसरों को समझने की जो बुद्धि है वो होती है, और अंतरा जो व्यक्ति है वो स्वयं को समझने के बारे में होता है। तो यहाँ पर ये एक क्वेश्चन आपको मिलान करने वालों में से दिया गया था। इसके अलावा देखिए एनसीएफ के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। एनसीएफ के अनुसार अध्यापक की जो भूमिका है वो कैसी होती है? तो देखिए अध्यापक की जो भूमिका है वो सुविधा प्रदाता की होती है। इसके अलावा सर्जनात्मकता संबंधित है, तो देखिए सर्जनात्मकता जो है वो डाइवर्जेंट थिंकिंग यानी कि सर्जनात्मकता का जो संबंध है वो किससे है? अपसारी चिंतन से है। आगे आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कि बुद्धि का संबंध किससे है, तो देखिए बुद्धि का जो संबंध है वो कन्वर्जेंट यानी कि अभिसारी चिंतन से है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको पूछा गया था अधिगम सिद्धांत से संबंधित नहीं है। चार ऑप्शन आपको दिए गए थे, अधिगम सिद्धांत से कौन सा संबंधित नहीं है, तो यहाँ पर बी एस जो ब्लूम है ये अधिगम सिद्धांत से संबंधित नहीं है, ये इसका आंसर होता। देखिए अधिगम के बारे में और भी कई सिद्धांत हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं, जैसे कि थॉर्नडाइक ने अधिगम का जो सिद्धांत दिया था इसको उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत भी कहते हैं, उत्तेजना प्रतिक्रिया सिद्धांत भी कहते हैं, स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी के नाम से भी इसको अपन जानते हैं। अधिगम का बंद सिद्धांत है, बॉन्ड थ्योरी है। प्रयास व त्रुटि का सिद्धांत किसने दिया था? थॉर्नडाइक ने दिया था। प्रयत्न व भूल का सिद्धांत यानी ट्रायल एंड एरर का सिद्धांत किसने दिया था? तो ये भी थॉर्नडाइक ने दिया था। तो ये क्वेश्चन भी आपको पूछा जा सकता है। इसके अलावा अधिगम के बारे में देखिए और भी कई व्यक्ति हैं, जैसे कि वर्दाइमर है, कोपका कोलर है, वो गेस्टाल्टवाद सिद्धांत उन्होंने दिया था, जिसको पूर्णाकार सिद्धांत, समग्र सिद्धांत के नाम से भी जानते हैं, समग्रतावाद सिद्धांत के नाम से भी जानते हैं, सीखने का जो सूक्ष्म सिद्धांत है उसके नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा जो पावलोव है, पावलोव ने भी अधिगम के बारे में सिद्धांत दिया, जिसको संबंध प्रतिक्रिया, अनुबद्ध प्रतिक्रिया, अनुबंधित प्रतिक्रिया, अनुकूलित अनुक्रिया, कंडीशनल रिस्पॉन्स के नाम से जानते हैं और क्लासिकल कंडीशनिंग के नाम से भी जाना जाता है। और क्लासिकल जो कंडीशनिंग है उसका नाम आपको 2021 में रीट आपकी जो एग्जाम हुई थी उसमें भी दिया गया था। क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी किसने दी है, तो वो भी पावलोव ने दी है। इसके अलावा ओपरेंड, ओपरेंड कंडीशनिंग और इसके अलावा आपका जो रिस्पॉन्स और स्टिमुलस थ्योरी है ये बी एफ स्किनर के द्वारा दी गई है। क्रिया अनुबंध या क्रिया प्रसूत अनुबंध है वो भी स्किनर ने दिया है। सक्रिय अनुक्रिया अनुबंध भी स्किनर ने दिया है। इसके अलावा इंस्ट्रूमेंटल लर्निंग किसने दिया है, तो वो भी स्किनर ने दिया है। ये सारे एक ही सिद्धांत के नाम है। तो ये कोई ज़रूरी नहीं कि अधिगम का जो सिद्धांत है वो इस बार आपको ब्लूम वाला यही पूछा जाए, अधिगम का कोई और सिद्धांत भी आपको देकर पूछा जा सकता है। देखिए एक क्वेश्चन आपको दिया गया था, परिपक्वता और अनुभव के फलस्वरूप क्या होता है। तो परिपक्वता और अनुभव के फलस्वरूप यहाँ पर देखिए वृद्धि और जो विकास था वो यहाँ पर आपको इसका राइट आंसर करना था। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, प्रकृति और पोषण विवाद संबंधित हैं। तो प्रकृति और पोषण जो विवाद हैं वो आनुवंशिकता और पर्यावरण से संबंधित हैं, ये इसका करेक्ट आंसर आपको करना था। इसके बाद में अर्ली चाइल्डहुड, देखिए अर्ली चाइल्डहुड यानी कि पूर्व बाल्यावस्था यहाँ पर आपको दिया गया था। तो पूर्व बाल्यावस्था की जो विशेषताएं हैं वो सारी शैशवावस्था वाली जो विशेषताएं हैं उसमें आ जाएंगी। तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए थे। प्री गैंग एज, देखिए प्री जो गैंग एज है ये आपकी बाल्यावस्था में होती है, शैशवावस्था में नहीं होती। टॉय एज, इसको अपन शैशवावस्था के बारे में ये इसकी विशेषता है। अनुकरण के माध्यम से बच्चा सीखता है, प्रश्न पूछता है, जिज्ञासु होता है। तो ये सारी जो हैं वो आपकी शैशवावस्था की विशेषताएँ होती हैं। और यहाँ पर आपका अर्ली चाइल्डहुड दे रखा है, इसका मतलब अर्ली चाइल्डहुड का जो मतलब है वो शैशवावस्था से ही है। तो ये तीनों विशेषताएं तो संबंधित हैं, लेकिन प्री गैंग एज इसकी विशेषता नहीं है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन जो आपका फर्स्ट है ये इसका आपको राइट आंसर करना था। देखिए शैशवावस्था की और भी कई विशेषताएं हैं, जैसे कि विकास की आधारभूत जो अवस्था है वो आपकी कौन सी है, शैशवावस्था है। इसमें सजीव चिंतन, एनिमिज्म, एनिमिज्म ये कौन सी अवस्था की विशेषता है, यानी कि हर एक चीज़ को सजीव मानना, यानी कि हर एक चीज़ जिंदा है, ऐसा किसने कहा था, जीन पियाजे ने शैशवावस्था के बारे में कहा था। कल्पना की सजीवता के बारे में बताया था। इसके अंतर्गत जो बच्चा होता है वो ईगोसेंट्रिज्म होता है, आत्मकेंद्रिता, सीखने की तीव्र गति, स्पीडी लर्निंग बच्चे में पाई जाती है, जिज्ञासु प्रवृत्ति का होता है, पेशीय कौशलों का विकास होता है, भाषाई कौशलों का विकास होता है जो कि एल एस आर डब्ल्यू के क्रम में होता है, अंतर्मुखी स्वभाव का होता है बच्चा, यानी कि ऑटिज्म, स्वलीनता, नार्सिसिज्म, स्वमोह और टॉय एज यानी खिलौनों की आयु के नाम से भी अपन शैशवावस्था को जानते हैं। संवेगों का प्रदर्शन करता है शैशवावस्था में बच्चा। जो बच्चे का व्यवहार है वो मूल प्रवृत्त्यात्मक व्यवहार है।
प्रबल काम प्रवृत्ति पाई जाती है, विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण पाया जाता है। और फ्रायड ने सबसे इंपॉर्टेंट बात है, फ्रायड के अनुसार चार से लेकर छः वर्ष की जो आयु है उसमें लड़कों में ओडिपस और लड़कियों में इलेक्ट्रा ग्रंथियाँ पाई जाती हैं। शैशवावस्था है उसमें बच्चा अनुकरण के माध्यम से सीखता है, नैतिकता और सामाजिकता का अभाव पाया जाता है, यानी कि नैतिकता और सामाजिकता की कमी शैशवावस्था में पाई जाती है। पुनरावृत्ति का जो सिद्धांत है वो भी शैशवावस्था का ही है। और आश्रितता यानी कि अनुकरण के द्वारा सीखता है और आश्रितता की जो भावना है वो बच्चे में पाई जाती है। तो ये सारी शैशवावस्था बता दो या पूर्व चाइल्डहुड यानी कि पूर्व बाल्यावस्था बता दो, एक ही बात है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन आपको दिया गया था, सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है, तो ये कथन किसका दिया गया है? स्किनर की ये परिभाषा है। एक क्वेश्चन आपको पूछा गया था, एक बच्चा पठन, वर्तनी, सामाजिक विज्ञान और विज्ञान में कम अंक अर्जित करता है और गणित में सबसे अधिक अंक अर्जित करता है, उसका लेखन कौशल अच्छा है, यानी कि पठन संबंधी विकार है उसको, उसका लेखन कौशल तो अच्छा है लेकिन देखिए पठन जो है उसमें विकार है, यानी कि डिसलेक्सिया से वो ग्रसित है, तो डिसलेक्सिया आपको इसका राइट आंसर करता था। अगला क्वेश्चन देखिए आपको दिया गया था, चिंतनशील कक्षा कक्ष में क्या होता है? देखिए चिंतनशील जो कक्षा कक्ष है उसमें शिक्षक और जो शिक्षार्थी है उसके मध्य अंतःक्रिया होती है, ये ऑप्शन आपको यहाँ पर राइट करना था। जो प्रतिभाशाली बालक होता है उसकी बुद्धि लब्धि के बारे में आपसे पूछा गया था, तो 140 प्रतिभाशाली जो बालक होता है उसकी बुद्धि लब्धि होती है। आईक्यू का सूत्र किसने दिया था? देखिए यहाँ पर आपको प्रतिभाशाली बालक है उसकी 140 बुद्धि लब्धि होती है, ये क्वेश्चन आपको पूछा गया था। हो सकता है आने वाली एग्जाम में प्रतिभाशाली जो बालक है उसकी आपको विशेषताएं पूछ ले। तो देखिए पढ़ने लिखने में रुचि प्रतिभाशाली बालक की होती है, कठिन विषयों में रुचि होती है, व्यापक शब्द भंडार होता है, सामान्य ज्ञान में ये श्रेष्ठ होते हैं, अमूर्त चिंतन की योग्यता प्रतिभाशाली बालक में पाई जाती है, शीघ्र समस्या समाधान की योग्यता पाई जाती है, समायोजन की योग्यता इनमें पाई जाती है और 130 या 140 से अधिक बुद्धि लब्धि इनकी पाई जाती है। यानी कहने का मतलब औसत से अधिक बुद्धि लब्धि प्रतिभाशाली बालक की पाई जाती है। और सेंस ऑफ ह्यूमर इनका कमाल का होता है, रैपिड लर्नर यानी कि ये तीव्र गति इनकी होती है सीखने की, ठीक है। सहन शक्ति भी प्रतिभाशाली बालक की अच्छी होती है। तो हो सकता है कि प्रतिभाशाली बालक के बारे में इस बार आपको विशेषताएं देकर ये पूछ ले कि ये निम्न में से किसकी विशेषताएं हैं, तो आपको हर तरीके से एग्जाम में प्रिपेयर होकर जाना है आने वाले एग्जाम के लिए। देखिए बुद्धि लब्धि का सूत्र पूछा था तो टर्मन ने बुद्धि लब्धि का सूत्र दिया था। बुद्धि लब्धि का जो सूत्र होता है वो क्या होता है आपका एम ए बट्टा सी ए मल्टीप्लाई हंड्रेड, यानी कि मानसिक आयु बट्टा वास्तविक आयु और आपको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना था। ये टर्मन के द्वारा बुद्धि लब्धि का सूत्र दिया गया था। एक क्वेश्चन आपको पूछा गया था, एक बालक जिसकी आयु सोलह वर्ष है उसकी बुद्धि लब्धि के अंक हैं वो पचहत्तर हैं, आपको उसकी मानसिक आयु ज्ञात करनी थी। देखिए बुद्धि लब्धि आपको सेवेंटी फाइव दे रखी है और सूत्र अपना क्या है, मानसिक आयु बटा वास्तविक आयु। तो देखिए मानसिक आयु आपको इसमें ज्ञात करनी है और वास्तविक आयु आपको इसमें सोलह दे रखी है।
ठीक है, और आपको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है। देखिए पचहत्तर गुणा यहाँ पर सौ और नीचे मल्टीप्लाई, देखिए आपको बट्टे में सौ लिखना है, तो पच्चीस तीन पचहत्तर और पच्चीस चौक सौ और चार चौक सोलह, यानी कि चार और तीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। बारह इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, दो के मध्य संघर्ष को क्या कहते हैं? तो कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं, द्वंद्व है वो दो के मध्य संघर्ष है उसको कहा जाता है। अगला क्वेश्चन आपको पूछा गया था आंतरिक अभिप्रेरणा के बारे में। एक क्वेश्चन था, क्वेश्चन के बारे में कन्फर्म पता नहीं चला है कि क्वेश्चन क्या था, लेकिन आंतरिक अभिप्रेरणा से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपको पूछा गया था। व्यक्तित्व मापन की प्रक्षेपण विधि कौन सी है? प्रक्षेपण विधि कौन सी है ये पूछा था, तो T A T thematic apperception जो टेस्ट है वो प्रक्षेपी मापन की, व्यक्तित्व मापन की प्रक्षेपण विधि होती है। ठीक है, बाल केंद्रित पाठ्यक्रम आधारित है। बाल केंद्रित जो पाठ्यक्रम वो किसके ऊपर आधारित है, यानी कि वर्तमान में जो शिक्षा है वो कैसी है, बाल केंद्रित शिक्षा है। बच्चा आपको इसका आंसर करना था। अगला क्वेश्चन आपको पूछा गया था क्रियात्मक अनुसंधान के बारे में। देखिए क्रियात्मक जो अनुसंधान है वो समस्या का तत्काल समाधान करने के लिए क्रियात्मक अनुसंधान किया जाता है। अगला क्वेश्चन आरटीई के बारे में पूछा गया था। आरटीई के अनुसार अध्यापक के कार्य घंटे कितने हैं? तो 45 घंटे हैं साप्ताहिक अध्यापक के कार्य घंटे, जिसमें अध्यापक की तैयारी के घंटे भी शामिल होते हैं। बुद्धि का प्रतिदर्श सिद्धांत किसने दिया था? तो थॉमसन ने बुद्धि का प्रतिदर्श सिद्धांत दिया था। अधिगम का सकारात्मक या धनात्मक स्थानांतरण से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपको इसमें पूछा गया था। अगला क्वेश्चन आपको इसमें पूछा गया था कि प्रतिभाशाली बच्चे की विशेषताएं कौन सी हैं? तो अभी मैंने आपको प्रतिभाशाली बच्चे की सारी विशेषताएं बताई थी। देखिए अभिव्यक्ति की नव्यता इसमें पाई जाती है, जिज्ञासु प्रवृत्ति का होता है, और अभी मैंने आपको कौन कौन सी विशेषताएं बताई थी वो आपको प्रतिभाशाली बच्चे की भी ध्यान में रखती हैं, और इसके अलावा आपको मंदबुद्धि जो बच्चा होता है उसकी विशेषताएँ भी आपको ध्यान में रखनी है। समायोजन की विशेषताएं कौन कौन सी होती हैं? समायोजन के बारे में एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा गया था। तो समायोजन की विशेषताओं को, उपलब्धि अभिप्रेरणा का जो क्वेश्चन है, मोटिवेशन का क्वेश्चन है, वो भी आपको देखकर जाना है। तो ये क्वेश्चन, इतने ही क्वेश्चन मिले हैं, तीस क्वेश्चन में से चौबीस क्वेश्चन के बारे में अपन बात कर चुके हैं। और भी कोई क्वेश्चन आते हैं तो वो आपको प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। और अभी जो सेकंड पारी में एग्जाम हुई थी उसके क्वेश्चन भी जैसे ही आते हैं तो वो उसके आंसर आपको बता दिए जाएंगे। तो आप लगातार हमसे जुड़े रहिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में आप शेयर ज़रूर कर दीजिए ताकि उनको भी पता चल सके कि कौन कौन से क्वेश्चन आए थे और उनके आंसर किस तरीके से उनको करने थे। धन्यवाद।